नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bollywood Dome पर। जब से लॉकडाउन लगा है, कोरोना वायरस आया है, तब से लोगों को कंटेंट समझ में आने लगा है। बॉलीवुड में एक फंडा अपनाया जाता था, किसी भी दूसरी इंडस्ट्री से एक कहानी उठाई जाती थी जो कि पहले से फेमस है और पहले से हिट हो चुकी है, उसमें किसी बड़े एक्टर को डाला जाता था और हमारे सामने पेश कर दिया जाता था। लेकिन जैसे ही लॉकडाउन लगा, लोगों ने ओटीटी की तरफ रुख किया। अब दर्शकों को ये चीज़ समझ में आने लगी थी कि ओटीटी पर उन्हें जो कंटेंट मिल रहा है वो उन्हें कभी भी सिनेमा हॉल में देखने को नहीं मिला। अब जैसे ही दर्शकों का रुख ओटीटी की तरफ बढ़ने लगा तो दर्शकों को ये चीज़ समझ में आने लगी कि उन्हें क्या देखना है और क्या नहीं देखना है। उसके बाद से अब दर्शक ये चीज़ देखने लगे हैं कि उन्हें फिल्म में किसी बड़े हीरो से मतलब नहीं होता है, उन्हें सिर्फ कंटेंट से मतलब होता है। आज मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि किसी भी हीरो के नाम पर या एक्ट्रेस के नाम पर फिल्में नहीं चलती, चलती है, उनका भी एक फैन बेस होता है, लेकिन वो बात अब नहीं रही जो कि पहले होता था। इस चीज़ का उदाहरण हमारे सामने कई सारी फिल्में आ चुकी हैं जो कि फ्लॉप हो चुकी है। अब इसी फहरिस्त में रियलिटी शोज ने भी एक अपना अहम योगदान निभाया है। हमारे देश में कई तरह के रियलिटी शोज होते हैं जो कि पहले से फॉरेन कंट्रीज में चल रहे रियलिटी शोज के फॉर्मेट पर काम करते हैं। उन्हीं की तरह उनमें सेटअप बनाया जाता है और उन्हीं की तरह उन्हें आगे बढ़ाया जाता है। लेकिन हाल ही में आया ekta kapoor का लॉकअप, जो कि एक अलग ही फॉर्मेट का रियलिटी शो है, उसमें चौदह कंट्रोवर्शियल कंटेस्टेंट को शामिल किया गया और उसकी जो होस्ट है kangana ranaut, वो एक इंडस्ट्री में बड़ा कंट्रोवर्शियल चेहरा है। kangana ranaut ने अब इस बात को लेकर खुलासा किया है कि क्यों ekta kapoor ने उन्हें उनका शो होस्ट करने के लिए चुना है, जबकि इंडस्ट्री में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि बहुत सारे शो को होस्ट करते हैं और उन्हें अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। इसके पहले kangana ranaut ने किसी शो को होस्ट भी नहीं किया है, लेकिन फिर भी ekta kapoor ने उन्हें चुना होस्ट करने के लिए। जबकि ekta kapoor, जिनका कि यह शो है लॉकअप, उनके साथ में भी kangana ranaut की कंट्रोवर्सी जुड़ी हुई है और इसी शो में एक कंटेस्टेंट मुनव्वर फारूकी, उनके साथ में अभी ही पिछले साल में कंट्रोवर्सी जुड़ी हुई है, उनका नाम कंट्रोवर्सी से जुड़ा हुआ है और उनके साथ और उन्होंने कंगना को लेकर भी बहुत सारे ट्वीट किए थे। अब इन सभी बातों का खुलासा करते हुए kangana ranaut ने बताया है कि उन्हें क्यों ekta kapoor ने चुना है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं इसी बारे में।
ekta kapoor के प्रोडक्शन हाउस आल्ट बालाजी द्वारा प्रोड्यूस किया गया शो लॉकअप ओटीटी प्लेटफॉर्म पर धमाल मचा रहा है। शो के बोल्ड कंटेंट और कंटेस्टेंट की वजह से दर्शक इस शो को काफ़ी पसंद कर रहे हैं। इन सबसे ऊपर जो शो की होस्ट है उस वजह से भी शो काफ़ी चर्चा में है और इस शो की होस्ट है बॉलीवुड की क्वीन kangana ranaut. kangana ranaut खुद भी काफ़ी बोल्ड है और वैसा ही वो शो होस्ट कर रही है। कंगना खुद काफ़ी कंट्रोवर्सी में रहती है और ये शो भी काफ़ी कंट्रोवर्शियल है। बता दें कि इस शो के जरिए कंगना ने ओटीटी डेब्यू भी किया है। अब कंगना ने इसका खुलासा किया है कि आखिर क्यों एकता चाहती थी कि वहां उनका शो होस्ट करे। कंगना ने इस बारे में एएनआई को दिए एक इंटरव्यू में कहा कि एकता ने मुझसे कहा कि तुमने स्क्रीन पर कई स्ट्रांग महिलाओं के किरदार निभाए हैं, लेकिन तुम एक रियल लाइफ में भी काफ़ी स्ट्रांग हो और तुम्हारी पर्सनालिटी भी है। मैं उसी वजह से तुम्हारे साथ में शो करना चाहती हूँ। मैं नहीं चाहती कि तुम शो में कोई किरदार निभाओ, यहाँ तुम जैसी हो वैसा ही रियल दिखना चाहिए, जैसी तुम हो मुझे वैसा ही तुम्हें देखना है। बता दें कि लॉकअप में कई कंट्रोवर्शियल कंटेस्टेंट हैं जो रियल लाइफ में भी कई कंट्रोवर्सीज में फंसे हुए हैं।
शो में पूनम पांडे, करणवीर बोहरा, साइशा शिंदे, निशा रावल, पायल रोहतगी जैसे अन्य कंटेस्टेंट भी शामिल हैं। लॉकअप के अलावा कंगना के पास में कई फिल्में रिलीज के लिए तैयार हैं और फिल्मों में वह धमाकेदार किरदार निभा रही हैं। फिलहाल उनकी जो फिल्में रिलीज के लिए तैयार है उनमें है तेजस और धाकड़ शामिल है। इनके अलावा Kangana Manikarnika returns, the legend of the Didda, emergency और इनकारनेशन ऑफ सीता जैसी फिल्मों में भी नजर आएंगी। हालांकि इन फिल्मों की कंगना अभी शूटिंग करेंगी। एक्टिंग और होस्टिंग के अलावा कंगना बतौर प्रोड्यूसर भी काम कर रही है। कंगना का अपना मणिकर्णिका नाम का प्रोडक्शन हाउस है। इस प्रोडक्शन हाउस के तले कंगना पहली फिल्म लेकर आ रही है जिसका की नाम है टीकू वेड शेरू। इस फिल्म में नवाजुद्दीन और अवनीत कौर लीड रोल में हैं। कंगना फिल्म की शूटिंग देखने जाया करती थी और सेट से फोटोज भी शेयर करती थी। कुछ दिनों पहले ही फिल्म की रैप अप पार्टी हुई थी जिसकी फोटो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुई थी।
तो देखा दोस्तों आपने, ekta kapoor ने बहुत ही सोच समझकर इस शो को kangana ranaut के हवाले किया है। वह भी चाहती है कि सिर्फ इस शो में रहने वाले कंटेस्टेंट ही नहीं, इसको होस्ट करने वाला इंसान भी कंट्रोवर्सी के साथ में जुड़ा रहे, ताकि शो को हमेशा टीआरपी मिलती रहे और इसी तरह से शो आगे बढ़ता रहे। तो दोस्तों आपको कैसा लगा यह वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ।